अगर आप अपने हैर लॉस या हैर के लिए थोड़े भी चिंतित हैं परिशान है कश्रान है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है ये टॉपिक का डिस्केशन आपके लिए अति आवश्यक है क्योंकि हैर इस नहीं है तो आपको पता ऑपकीं चलेगी आप आप सही क्या कर रहे हो गलत क्या कर रहे हो और तो भी्षान है को अब करने से पहले बालों को तच करता है आपको पता चल जाता है कि कोई जलने वाली चीज है आप लिह पहता देते हों आपके ज़ेंग सेंसरी के लिए बहुत जरुरी होते हैं पुरी बॉडी हैं मर्द और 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 वड़踏क्रण बताते हैं सो है जो हैं बन्ते आपके कब से हैं थोड़ा बैग्राउंड में ह brewery समझज लेते हं फिर इसकी साइखल समझें पहले स्ट्पर समझेंगे elektronerी सैकल कई स्ट्रक्चर नहीं समझेगा सारे के सारे बन जाते हैं जी आपके पूरे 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 हैर फॉलिकल बन जाते हैं और इस स्टेज में कितने हैर फॉलिकल बन जाते हैं पूरी बोड़ी में सारे कि शारी शरी में अप्रॉक्सिमिट वैल्यू और सिर्फ सर सर पे एक मिलियन एक मिलियन हैर फॉलिकल में होते हैं और जो हैड के उपर स्काल्फ हो गया इधर उदर सारी जगा पर आ जाते हैं और यह एक आपकी बॉड़ी के अंदर सबसे जादा हैर फॉलिकल उसी समय होते हैं और फिर तीरे तीरे कम होते जाते हैं वो अलग बात है लाइफ के साथ लाइफ के साथ आप क्योंकि पेट में जितने फॉलिकल आ गए आ गए यह सिंपल्सी बात है और ज्यादा तर लोग यह नोटिस करते हैं कि उनकी स्काल्प हैर सर के बाल जो होते हैं जैसे जैसे बच्चों से एडलो हो जाते हैं vios करते जाहे वो अभिव इंसिटी जो है voki मोती जाती है हैर तो ग्रो होते हैं रीजन हे लेकिन टिःकने सपाल्प ग्रो होता है सब्सक्राइब हो रहा है लेकिन हैर फॉलिकल उत्ते ही है तो जब उतने हैर फॉलिकल ज्यादा एरिया में घज़ जाएगे तो एक डेंसिटी कम हो जाएगी समझ रहे हो तो हैर फॉलिकल होता क्या यह है स्वार फॉलिकल बसले में खालिकल्चा व्यकर थे haven के कम्रंटलिकरК में प्यक्यकिन होता है क्यूंत जूंड़ यह सब्सक्राइब Cheered आघर स्पॉलिकल होता है essa टनल के जैसा होता है छोटी ची टनल होती है वो भी और वो आपके epidermis यहने skin के उपर लेयर से dermis तक अंदर वाले लेयर तक जाता है और इसके अंदर भी कई सारे लेयर होते हैं जो के अलग-अलग function करते हैं अलग-अलग काम होता है सबसे नीचे base of the follicle जिसको कहते हैं base में सबसे नीचे जो होता है papilla papilla होता है इसमें capillaries होते हैं इसमें खून supply होता है इसमें blood आता है hair के shaft में कोई blood नहीं है कोई sensation नहीं है उसको काटोगे आपको दर्द नहीं होगा follicle खीचने से खून निकलता है याद है ना इसी लिए दर्द होता है क्योंकि वहाँ follicle से जब papilla सबसे नीचे वाली layer खीची जाती है वहाँ होते हैं चोटी-चोटी खून की नसे capillary जो के नरिश करते हैं इसके मदद से hair follicle बनते है शाफ्ट बनते हैं वहाँ पर इसको जहां पर यह सबसे नीचे है papilla papilla के living part है hair का सबसे नीचे जो papilla जो papilla के आसपास मान लीजे जैसे papilla होता है यह papilla तो उसके आसपास ऐसे living part होता है मान लो ऐसा papilla है और है living part hair का फिर उसके बाद है ऐसे जा रहा है तो जो living part होता है है यह को कहते हैं bulb वह पार्ट है का living होता है उसको काटोगे ले हैर पुरा खीचोंगे तो थोड़ा बहुत हो सकता है वरना नहीं होता और यह बल्ब के जो cell होते हैं इसको divide होते रहते हैं थपा थप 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 एवरी 23-72 hours मतलब हर 2-4 दिनों में हर 2-4 दिनों में यह divide होते रहते हैं और यह किसी और बुरी बॉड़ी के किसी और cell से ज़्यादा तेज़ डिवाइड हो रहे हैं एक से दो दो इसको थोड़ा protection मिले और शी एर शाफड रिचे सिह गलैंड होता है विक इस बैसीकली 55 और एपयाइन गलैंड बही होता है जो सेंट गलैंड वही होते हैं जो हैर फॉलिकल के अंदर होते हैं और यह जो पूरे गलैंड है तक चलते हुपर तक करते हैं जो के उपर मसल भी मसल यह ग्लैंड और फाइब्रस जो कह थैं जो बाल होती है बाला करना थोड़ा मुश्किल होता है ये छोटी-छोटे बाल जल्दी खड़े हो जाते हैं यह मसल जब कॉंट्रैक्ट करती है है एर स्टैंड अप्स राइट और सिविशिस ग्लैंड जोते हैं वह सिक्रीट कर देते हैं है यह सिक्रीट करने के लिए जो के हैर को स्किन को मॉइस्ट रखता है और अच्छी उसकी कंसिस्टन सी ने नैचरल फॉम में अच्छी रहती है और प्यूबर्टी की टाइम पर आप जब जवान होते हैं जवानी जब फूटती है तो बहुत सारी ग्रोथ आपके बॉड़ी के देखी जाती है टेस्टोस्टिरोन और फीमेल होर्मोन के इस्टोजन के एफेक्ट के वज़े से उस टाइम पे हैर ग्रोथ भी बहुत फास्ट होता है सारी बोड़ी का हैर ग्रोथ होता है और यह सीबम भी बहुत ज्यादा निकलता है इसी वज़े से आपको एक्ने भी बह तो बिना प्रोटीन खाए बाइब नहीं खा रहे हो जिरो पॉइंट ग्राम पर केजी बडी वेट नहीं खा रहे हो तो हैर लॉस होगा कुछ कर लो कोई दवा लगा लो कोई भाइदा नहीं होने वाला अधेगा कहा से घर हैर शाफ्ट इस मेड प्रोटीन की राटीन नाम का प्रोटीन की राटीन में होते हैं टीन लेयर में यह प्रोटीन होता है उसके उपर सबसे बहुं क्यूटिकल होता है क्यूटिकल ऐसा उसके माझनी जुड़ा होगा मांनी जुड़ कॉटिकल उतना स्मूद शाइनी हैर लगेंगे क्यूटिकल ऐसा फैला हुआ ही क्यूरत कुटिकल उसके अंदर मौश्चर पकड़ के रखता है तो क्यूटिकल कॉर्टेक्स मेडूला मेडूला अंदर कॉर्टेक्स कुटिकल सिंपल हायर शाफ्ट में तीन लेयर है तो क्यूटिकल कॉर्टेक्स जो होता है वह सबसे मेजॉरिटी पार्ट होता है मेडूला छोटा सा होता है क्वार का कवर चाहर का सिंपल सा सिंगरलęt ओर ओंधे जो हुते हैं इसके अंदर हैर के pigment होते हैं1 में और मेडूला में जिससे कलर मिलती है क्यों है उस एक कोई morte होता वह कर लोलानस मान के चलिए चरिंए है बेसिक हैरी growth कैसे है क्या होता है स्ट्रक्चर कैसे है अगर आपको structure नहीं पता तो तो इस वरी डिफिकल्ट वंडर्सटैंड हाओ यू लगने है और वह साइकल सी है जो आपके स्काल पे बनते हैं ये ग्रोथ इसकी जो रेट है 0.3 से 0.4 mm per day ग्रोथ है इतना कम mm, mm इत्तु सा होता है उसमें से भी 0.3, 0.4 कता ही आपको समझ में नहीं आने वाला है बड़ा की नहीं बड़ा एक दिन में, एक साल में 6 इंच ग्रो होगा बस, 6 इंच एक साल में वो भी अगर आपके पास सही nutrition है, सही care है तो, टूटे नहीं तो, दूसरे मैमल, दूसरे जानवरों के मुकाबले, human hair growth और shedding काफी random होती है, कोई season हिसाब नहीं होता, कोई ऐसा नहीं है, कुत्ते के बाल जड़ने का season होता है, डॉगी के, वैसे हमारा कोई season नहीं होता, हमारे वैसी जड़ जाते हैं, जाए मातादी बोलके चलो मैं जा रहा ह रोज के 100 बाल तक जड़ सकते हैं, that is normal, ठीक है, at any given time, number of hair जो हमने बताया, वो तीन stages में divide है, hair के cycle है